हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका study rule में। फ्रेंड्स, आज हम लोग जानेंगे चैप्टर नंबर दो, दो रै, do char wale raikhik samikaran के बारे में, ठीक है। तो देखिए, इसमें सबसे पहले आया है कि मैंने मान लिया दो समीकरण है आपका, A one X plus B one Y plus C one equal to zero, ठीक है। और दूसरा समीकरण है आपका A two X plus B two Y plus C two equal to zero. मान लीजिए ये पहला वाला समीकरण है वह रेखा यल को प्रदर्शित करती है, ठीक है, और ये दूसरा वाला समीकरण आपका यम को मान लीजिए प्रदर्शित करती है, ठीक है। तो इन दो रेखाओं को यदि हम लोग ग्राफ पे प्रदर्शित करें तो ये, ये रेखाएँ या तो एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करेंगी, या तो संपाती होंगी, या तो समांतर होंगी, ठीक है। तीन कंडीशन बनता है, ठीक है। तो इसका तीनों कंडीशन का पता लगाने के लिए, ठीक है, आपको बस समीकरण दिख जाए तो आप पता कर सकते हैं कि ये दोनों रेखाएँ क्या प्रतिच्छेदित कर रही हैं या संपाती हो रही हैं या जो भी है, ठीक है। तो देखिए, पहला कंडीशन आपका बनता है यदि A one upon A two is not equal to B one upon B two, ठीक है, ये पहला कंडीशन आपका बनता है, ठीक है। तो यदि ये, ये मान लीजिए A one upon A two is not equal to B one upon B two इसके बराबर नहीं है, तो ये रेखाएँ एक दूसरे को क्या करेंगी, प्रतिच्छेदित करेंगी, ठीक है। मान लीजिए एक रेखा ये है यल है, ठीक है, और एक दूसरी रेखा यम है, ठीक है, ये मान लीजिए रेखा यम है, ठीक है। तो ये एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करेंगी तो ये किसी एक ही बिंदु पे मिलेंगी, ठीक है। तो ये, ये एक किसी एक बिंदु पे मिलेंगे तो ठीक है, प्रतिच्छेदित करेंगे तो मतलब एक ही इसका केवल हल होगा। तो इसको लिखते हैं क्या, अद्वितीय हल या केवल एक हल, ठीक है, केवल एक हल। जब ऐसी कंडीशन बनेगा तो इस, इसका हल कितना होगा, केवल एक ही हल होगा, ठीक है। अब देखिए दूसरा कंडीशन में क्या होता है आपका, दूसरा कंडीशन क्या होता है आपका, यदि A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two, ठीक है। यदि ऐसा रहे या ए वन ए टू तो आपको समझ में आ रहा है कि ये यक्स का गुणांक है, ये दूसरे वाले समीकरण का गुणांक है, ठीक है, वही चीज है। तो यदि ये तीनों आपस में बराबर होंगी, ठीक है, तीनों आपस में यदि बराबर होंगे तो क्या होगा, कंडीशन क्या बनेगा, तो ये दोनों रेखाएँ क्या होंगी, एक दूसरे के ऊपर संपाती होंगी, ठीक है, क्या होंगी, एक दूसरे के ऊपर संपाती होंगी। देखिए मान लीजिए ये रेखा यल है आपका, तो और यम वाली रेखा भी क्या है, इसी के ऊपर है, अर्थात ओवरलैप है, तो ये एक दूसरे के ऊपर ही होंगी, तो ये कितने बिंदुओं पे मिलेंगी, बहुत से बिंदुओं पे मिलेंगी, हर जगह मिलेंगी, ठीक है। इसलिए क्या होगा, इसके अनंत हल होंगे, ठीक है, क्या होंगे इसके अनंत हल, ठीक है, अनंत हल। अब देखिए तीसरा कंडीशन क्या बनता है आपका, तीसरा कंडीशन देखेंगे, ठीक है।
तो तीसरा कंडीशन में होता है क्या कि A one upon A two, ठीक है, A one upon A two equal to B one upon B two. अब यहाँ पे क्या होता है, इज नॉट इक्वल टू, मतलब इसके बराबर नहीं होना चाहिए क्या, C one upon C two. जब ऐसा रहे तो यह रेखा क्या होंगी, एक दूसरे के समांतर होंगी, ठीक है, क्या होंगी, यह एक दूसरे के, यदि यह रेखा ये है और आपका दूसरी रेखा क्या है, यम है ये, तो एक दूसरे के क्या होंगे, समांतर होंगे। जब समांतर होंगे तो इसके हल कोई होगा नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि ये एक दूसरे को कहीं पे मिल ही नहीं रही हैं। जब ये आपस में मिलेंगे ही मिलेंगी तभी हल कोई ना कोई मिलेगा, ठीक है। यदि आपस में नहीं मिलेंगी ये तो इसका कोई हल नहीं होगा, ठीक है। तो इसको क्या लिखेंगे, कोई हल नहीं होगा, कोई हल, कोई हल नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए तीन कंडीशन बन गया आपका, तीन कंडीशन। अब इस पे देखिए एक एक क्वेश्चन हम देख लेंगे तो आप लोगों को ये पूरी तरह से समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन। देखिए हमने क्वेश्चन ले लिया पहला, ठीक है, कि two x plus three y equal to अठारह, x minus two y equal to दो। अब देखिए क्या करना है कि इसका पता लगाना है हम लोगों का कि ये रेखाएँ आपस में प्रतिच्छेदित करेंगी या संपाती होंगी या क्या करेंगी, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या निकालेंगे, A one upon A two. तो ए वन का मान यहाँ पे क्या है, दो है, तो दो लिख लेंगे बटे में ए टू का मान कितना है, यहाँ पे कोई गुणांक नहीं है तो इसका मतलब क्या होता है, एक होता है, ठीक है। अब देखिए दूसरा क्या होता है, B one upon B two. B one का क्या मान होता है, बी वन कितना है आपका, तीन है, तीन लिख लेंगे। बी टू का मान कितना है आपका कि यहाँ पे देखिए माइनस दो होगा, ठीक है। यहाँ पे यदि प्लस करके करेंगे तो ये ब्रैकेट में माइनस दो होगा, तो यहाँ पे लिखेंगे क्या, माइनस दो, ठीक है। इतना लिख लिया मैंने। अब देखिए C one upon C two, C one upon C two का मान कितना हो जाएगा, आप तभी इसको हल करेंगे यदि इधर लाके माइनस कर देंगे तभी, ठीक है। यदि अठारह को इधर लाएँगे तो कितना हो जाएगा माइनस अठारह, और इसको भी इधर लाएँगे तो कितना हो जाएगा माइनस दो, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका कि माइनस अट्ठारह बटे में माइनस दो, ठीक है। अब देखिए इसका मान कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, इसका मान तीन माइनस तीन बटा इतना हो जाएगा, और इसको हल करेंगे तो दो नवा अट्ठारह, ये माइनस माइनस कट जाएँगे, ये कितना हो जाएगा नौ, अर्थात कितना आ जाएगा दो बटा के एक। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये दोनों आपस में बराबर है, नहीं है बराबर, तो लिख देंगे क्या equal to is not equal to कर देंगे इसको। और इसका भी देखिए कितना है, मतलब ये क्या हो गया कि ये A one upon A two is not equal to B one upon B two. हमने क्या अभी पढ़ा पहले ही, पहला वाला हम लोगों का कंडीशन क्या था कि A one upon A two is not equal to B one upon B two. जब ऐसा रहे तो ये रेखाएँ क्या होंगी, एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करेंगी और इसका केवल एक ही हल निकलेगा। तो अर्थात हमने जो ये सब क्वेश्चन है हम लोगों का पहला वाला, तो ये जब आ गया कि A one upon A two is not equal to B one upon B two, तो इसका क्या मतलब हुआ कि ये रेखाएँ क्या होंगी, एक दूसरे के ऊपर प्रतिच्छेदित करेंगे, ठीक है। यह रेखा क्या करेंगे, प्रतिच्छेदित, ठीक है। यह रेखा क्या करेंगी, प्रतिच्छेदित करेंगी और इसका केवल एक हल होगा, ठीक है। क्या लिखेंगे, केवल एक हल।
ठीक है, समझ में आ गया आप लोगों को। एक और क्वेश्चन लेंगे, फिर उससे आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन हमने लिया है, ठीक है, two x plus three y plus four equal to zero, और दूसरा समीकरण है आपका कि four x plus six y plus eight equal to zero. ठीक है, या मान लीजिए पहला समीकरण और ये दूसरा समीकरण। तो देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग निकालेंगे A one upon A two. तो A one upon A two निकालेंगे तो ए वन का मान कितना दिया हुआ है, दो दिया हुआ है, तो दो लिख लेंगे यहाँ पे। ए टू का मान कितना है, चार है, तो आपका क्या लिखेंगे, चार लिख लेंगे। अब देखिए B one upon B two, तो बी वन का मान कितना है आपका, थ्री है, और बी टू का मान कितना है, सिक्स है। ठीक है, अब देखिए सी सी वन का मान कितना है यहाँ पे, C one upon C two निकालेंगे तो सी वन का मान कितना है, चार है, और सी टू का मान कितना है, आठ है। ठीक है, अब देखिए क्या करेंगे, इसे आपस में कटा लेंगे, देखेंगे कट जाएगा तो, तो देखिए दो एक कम दो, दो दूना के चार, कितना आ जाएगा आपका एक बटे के दो। अगला क्या हो जाएगा, ये देखिए तीन दूना के छह, तीन एक कम तीन, तीन दूना के छह, ये भी क्या हो जाएगा आपका एक बटा दो। और यहाँ पे देखिए इसे भी काट लेंगे कितने बार में, दो बार में, तो ये भी आ जाएगा आपका एक बटा दो। ठीक है, तो ये क्या हो गया, तीनों क्या हो गए, आपस में बराबर हो गए। तो हम लोगों का कंडीशन आया था ऊपर, यदि तीनों आपस में बराबर हो जाएंगे, देखिए दूसरा कंडीशन बना था हम लोगों का कि A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two, ये दोनों जब अरे तीनों आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, तो ये दूस, ये इसके कितने हल होंगे, अनंत हल होंगे। अनंत हल तभी होगा जब एक रेखा दूसरी रेखा के ऊपर क्या होंगी, संपाती होंगी। ठीक है, एक दूसरे के ऊपर ही ओवरलैप करेंगे समझो। तो देखिए तो हम लोगों का ये तीसरा वाला दूसरा क्वेश्चन जो आया है कि A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two, तो इसके कितने हल होंगे, अनंत हल होंगे। ठीक है, क्या होंगे, अनंत हल। ठीक है, अनंत हल होने का मतलब क्या होंगे कि रेखा जैसे मान लीजिए ये रेखा है आपका यल रेखा, और यम रेखा भी इसी के ऊपर है जस्ट, ठीक है, इसी के ऊपर यम रेखा भी है। ठीक है, तो ये मतलब कि एक रेखा दूसरी रेखा को एकदम टच कर रही है पूरी अंत तक, जहां तक यल रेखा रहेगी वहीं तक यम रेखा, तो इसके कितने हल होंगे, तो जब रेखाएं एक दूसरे को जहां पे प्रतिच्छेदित करती हैं, काटती हैं, कुछ भी करती हैं, तो वही उस, समी, उस समीकरण का हल होता है। ठीक है, तो इसके कितने हल हो जाएंगे, अनंत हल हो जाएंगे। और रेखा क्या करेंगी, ये एक दूसरे के ऊपर क्या है, संपाती हैं। क्या लिखेंगे, संपाती। ठीक है, यह रेखा क्या है, संपाती है। और तीसरा वाला कंडीशन भी वैसे ही आएगा कोई क्वेश्चन, तो इसे भी हल कर लेंगे। ठीक है, तो ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा, मैं आशा करता हूँ। और ये वीडियो यदि आप लोगों को अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक करें और सब्सक्राइब करें। यदि आप मेरे Channel पे नए हैं तो प्लीज Channel को Subscribe करें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।